Gmail account delete kaise kare. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सो अगर आप अपने Gmail account को डिलीट करना चाहते हैं, जीमेल पर आपने मल्टीपल अकाउंट्स बनाए हुए हैं, उनमें से किसी एक Gmail id को आप डिलीट करना चाहते हैं तो इस वीडियो में आपको Gmail account delete करने की स्टेप बाय स्टेप जानकारी मिल जाएगी। लेकिन अपने Gmail account को डिलीट करने से पहले आपको कुछ खास बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि अगर आप अपने गूगल Gmail account को डिलीट करते हैं तो आप अपने गूगल अकाउंट से एसोसिएट सभी गूगल सर्विसेज से अपना एक्सेस खो देंगे। Google photos, Google drive, YouTube आदि प्रोडक्ट्स भी डिलीट हो जाएंगे। इसलिए Gmail account delete करने से पहले अच्छे से सोच लें, क्योंकि डिलीट करने पर जीमेल अकेला डिलीट नहीं होगा, गूगल के सभी प्रोडक्ट्स डिलीट हो जाएंगे। इन सभी बातों का ध्यान रखते हुए अगर आप अपना मन बना चुके हैं Gmail account को डिलीट करने के लिए तो आप जो स्टेप्स मैं आपको बताने वाला हूँ उन्हें सही से फॉलो करें। तो दोस्तों, अपने गूगल Gmail id को डिलीट करने के लिए सबसे पहले आपको जीमेल ओपन करना है और फिर टॉप राइट कॉर्नर में अपने प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपकी सभी Gmail आईडीज़ आपके सामने आ जाएंगी, जिन पर क्लिक करके आप एक से दूसरे Gmail account में स्विच हो सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको गूगल अकाउंट के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद अपने गूगल अकाउंट को मैनेज करने की सभी अलग-अलग सेटिंग्स आपके सामने आ जाएंगी। यहाँ पर डेटा एंड प्राइवेसी टैब पर आपको क्लिक करना है और फिर स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है, जिसके बाद बॉटम साइड में आपको डिलीट योर गूगल अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंटरफेस ओपन होगा, यहाँ पर आप गूगल की उन सभी सर्विसेज को देख सकते हैं जो जीमेल के साथ डिलीट होंगी, जैसे कि यूट्यूब, कैलेंडर, आपके Google contacts, Google Play service या फिर गूगल फोटोज़ जैसे सभी गूगल प्रोडक्ट्स जीमेल के साथ डिलीट हो जाएंगे। तो दोस्तों, अगर आप डिलीट करने से पहले इन सभी गूगल सर्विसेज का बैकअप लेना चाहते हैं तो टॉप साइड में डाउनलोड योर डेटा ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने गूगल अकाउंट का बैकअप ले सकते हैं। अदरवाइज़ अपने गूगल अकाउंट को डिलीट करने के लिए बॉटम साइड में आएँ और फिर यहाँ पर सबसे पहले येस I acknowledge और yes I want to permanently delete के दोनों ही चेक बॉक्सेस को टिक करें और फिर डिलीट अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपका गूगल अकाउंट डिलीट हो जाएगा। गूगल अकाउंट से एसोसिएट सभी सर्विसेज इंक्लूडिंग जीमेल भी डिलीट हो जाएगा और आप अपने दूसरे गूगल अकाउंट में पहुंच जाएंगे। यहाँ पर गूगल अकाउंट डिलीट होने का अलर्ट भी आपको मिल जाएगा। टॉप साइड में नोटिफिकेशन पैनल को नीचे की तरफ ड्रैग करके आप गूगल अकाउंट डिलीट होने का नोटिफिकेशन देख सकते हैं। इसके साथ ही मेल में भी आपको गूगल अकाउंट डिलीट होने का मैसेज मिल जाएगा। अब दोस्तों, अगले तीस दिनों तक आपको अपने Gmail account में लॉगिन नहीं करना है। तीस दिनों के बाद आपका Gmail account परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। इस बीच अगर आपका माइंड चेंज होता है और आप अपने Gmail account को वापस रिस्टोर करना चाहते हैं तो वो भी आप इजीली कर सकते हैं। तीस दिनों के अंदर अंदर आप अपने Gmail account को वापस रिकवर कर सकते हैं। इसके लिए गूगल अकाउंट डिलीट होने की इस मेल को आपको ओपन करना है और फिर इस मेल में दिए गए अकाउंट रिकवरी पेज लिंक पर आपको क्लिक करना है।
इसके बाद अकाउंट रिकवरी पेज ओपन हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका जीमेल अकाउंट रिकवर हो जाएगा, गूगल अकाउंट सक्सेसफुली रिस्टोर हो जाएगा। इस तरह से गाइज आप अपने जीमेल अकाउंट या फिर यूँ कह लीजिए कि गूगल अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं और डिलीट करने के बाद तीस दिनों के अंदर अंदर अपने गूगल अकाउंट को रिकवर भी कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।